नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज मैं कुछ आपको योगों के बारे में बता रहा हूं, ज्योतिष में बनने वाले योग जो बड़े इंपॉर्टेंट योग होते हैं। बहुत छोटे छोटे योग हैं लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं कुंडली के अंदर, भाग्य चेंज कर देते हैं। तो ऐसे कुछ योग जिनका अक्सर याद ध्यान रखना चाहिए, वो बहुत जरूरी हैं, तो उन्हीं के बारे में मैं आपको बताऊंगा। उसके अलावा मैं आपको इन्हीं वीडियोस में बताऊंगा कि क्षेत्र परिवर्तन, यानी जब एक घर का स्वामी दूसरे घर में बैठता है और दूसरे घर का स्वामी दूसरे घर में बैठता है तो क्या होता है, मतलब दोनों एक दूसरे के घर को एक्सचेंज कर लेते हैं तो क्या होता है। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है कि पहले घर का स्वामी चौथे में आ गया और चौथे घर का स्वामी पहले भाव में चला गया तो क्या रोल प्ले करेंगे। अक्सर ये सवाल लोगों के मन में बहुत आते हैं, उनका जवाब देने के लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूं। तो कुछ योग हैं जो ज्योतिष में बहुत इंपॉर्टेंट है और कुछ क्षेत्र परिवर्तन है जो ज्योतिष में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ज्योतिष में बनने वाले योगों में सबसे पहला योग होता है या दोष होता है केमद्रुम दोष, जिसको बोलते हैं केमद्रुम दोष। वो क्या है? वो कहा जाता है यदि चंद्रमा से द्वितीय भाव में और द्वादश भाव में, चंद्रमा से एक भाव पहले और चंद्रमा के एक भाव बाद, दोनों स्थानों में कोई ग्रह ना हो तो केमद्रुम दोष होता है। केमद्रुम दोष काफी कठिन दोष होता है। इसके अंदर आदमी बड़ा परेशान रहता है, उसके अंदर मानसिक शांति नहीं रहती, चाहे जितना भी वो यत्न कर ले वो मानसिक शांति को, मानसिक शांति प्राप्त नहीं कर पाता, ये इसमें प्रॉब्लम रहती है। तो चंद्रमा से दूसरे भाव में और चंद्रमा से बारहवें भाव में अगर दोनों स्थानों में कोई भी ग्रह ना हो तो केमद्रुम दोष होता है। और ये केमद्रुम दोष भंग कब हो जाता है? जब चंद्रमा के साथ कोई ग्रह हो। ये चंद्रमा के साथ कोई ग्रह बैठा है, चाहे वो शनि बैठा है, चाहे मंगल बैठा है, राहु केतु को छोड़ दीजिए, तो वो दोष भंग हो जाएगा। चंद्रमा को कोई ग्रह देखता हो, सूर्य देख रहा है, शनि देख रहा है, चंद्र देख, चंद्रमा तो देखेगा नहीं, मंगल देख रहा है, बुध देख रहा है, तो ऐसे ग्रह चंद्रमा को देख रहे हो तो भी यही दोष भंग हो जाता है। यदि चंद्रमा से केंद्र में कोई ग्रह हो, यानी चंद्रमा से पहले, चौथे, सातवें, दसवें भाव में यदि कोई ग्रह है तो भी ये योग या यह दोष भंग हो जाता है। तो केमद्रुम दोष देख के कुंडली में अक्सर मिल जाएगा आपको ये केमद्रुम दोष, घबराने की आवश्यकता नहीं है। ये तीन नियम जरूर देख लें कि ये तीन नियम पालन होते हैं या नहीं होते हैं। अगर ये तीनों नियम पालन, तीनों नियमों में से एक भी नियम पालन होता है तो आपकी कुंडली में केमद्रुम दोष नहीं है। तो ये न जरूर ध्यान रखिएगा। केमद्रुम दोष वाला मनुष्य क्या होता है, बहुत ही मलिन रहता है। मलिन मतलब दुखित रहता है, चिंता चिंता रहती है उसको, चिंता सताई रहती है हमेशा। निर्धन, निर्धन का मतलब आप ये मत समझिए कि ये शास्त्रों में पहले निर्धन लिखा हुआ था कि निर्धन का मतलब कोई गरीब हो गया, बहुत ज्यादा पैसा नहीं है, ऐसा नहीं। मतलब पैसा होते हुए भी वो अपने आप को बड़ा सोचता है कि मैं निर्धन हूँ, शांति नहीं है जीवन के अंदर, इस तरह की प्रॉब्लम उसकी रहती है। और दूसरों की मातहती में काम करने वाला होता है। ये प्रॉब्लम केमद्रुम दोष के अंदर होती है। केमद्रुम दोष के बाद हम लोग आते हैं पाप कतरी और शुभ कतरी योग। ये भी एक बहुत अच्छा दोष है, बहुत अच्छा भी है और बहुत बुरा भी है। जब एक ही ग्रह के या एक घर के दोनों ओर पाप ग्रह बैठे हों तो पाप कतरी दोष होता है, और एक घर के दोनों ओर शुभ ग्रह बैठे हों तो शुभ कतरी दोष होता है। एक ही घर के दोनों ओर पाप ग्रह बैठे हों, यानी पहले घर में और बारहवें घर में पाप ग्रह बैठे हों तो पाप कतरी, और पहले घर में और बारहवें घर में शुभ ग्रह बैठे हों तो शुभ कतरी। तो पाप कतरी और शुभ कतरी दोष का भी या योग का भी बहुत अच्छा वर्णन दिया गया है कि शुभ कतरी योग में जो उत्पन्न होता है मनुष्य, जो जातक उत्पन्न होता है, वह दीर्घायु होता है, सुखी होता है, लक्ष्मीवान और वैभव से युक्त होता है, धन धन धान्य से युक्त होता है, शत्रुओं तथा रोगों से उसको भय नहीं लगता, न तो उसके शत्रु होते हैं न उसको रोग होता है। किंतु जो पाप कतरी में पैदा होते हैं, जिनका लगन मान लिया पाप कतरी में हो, लगन के अंदर, लगन के एक और ग्रह बैठा हो पाप ग्रह, दूसरी ओर भी पाप ग्रह बैठा हो, तो वह दरिद्र, दरिद्र मतलब आपको उस सेंस में मत लेके जाइए, लेकिन वो कंपैरेटिवली उतने सक्षम नहीं होते, अपवित्र, दुखी, अल्पायु, भार्या रहित, पुत्र रहित होते हैं, मतलब पुत्र उनके संतान कम होती है, भार्या सुख उनको कम मिलता है, ऐसा ये कहा गया है। संक्षेप में यह है कि शुभ कतरी का शुभ फल और पाप कतरी का पाप फल मिलता है। इनको एकदम इसी तरह से नहीं लेना चाहिए, ये शास्त्रों में भी लिखा है कि इनको सब लक्षण को अक्षरक्ष ना लें, भावार्थ लेना चाहिए, इनका इनका भावार्थ लेना चाहिए, उसके बेस पे ही आप वर्णन करें कि कैसा दोष है। तो ये शुभ कतरी पाप कतरी ये भी कुंडली के अंदर बहुत मिलते हैं, केमद्रुम दोष कुंडली के अंदर बहुत मिलता है, तो वो मैंने आपको बता दिया। एक और दोष मिलता है कुंडली के अंदर, उसको कहते हैं महाभाग्य योग। ये योग भी अगर मिल जाए तो बहुत अच्छा होता है। अब ये महाभाग्य योग क्या होता है? पुरुष की कुंडली में भी मिल सकता है, स्त्री की कुंडली में भी मिल सकता है, लेकिन इसके लिए कुछ चीजें जरूरी हैं कि पुरुष की कुंडली में बार मिले तो क्या चीजें जरूरी हैं, स्त्री की कुंडली में मिले तो क्या चीजें जरूरी हैं। अगर आप पुरुष की कुंडली देख रहे हैं और पुरुष का जन्म दिन का है, यानी सूर्योदय के बाद का है और सूर्यास्त से पहले का है, सूर्योदय के बाद का है और सूर्यास्त से पहले का जन्म है किसी पुरुष का, और उसका लगन विषम राशि का है, सूर्य भी विषम राशि में है और चंद्रमा भी विषम राशि में है, ऑड राशि में है सारे। सूर्य भी ऑड राशि में, चंद्रमा भी ऑड राशि में, लगन भी ऑड राशि में, और जन्म है सूर्योदय के बाद और सूर्यास्त से पहले, यानी दोपहर के आसपास जन्म है उसका, दस बजे, ग्यारह बजे, बारह बजे, दो बजे, ढाई बजे, तीन बजे, ऐसा जन्म उसका है। तो ये महाभाग्य योग कहलाता है। बहुत अच्छा योग होता है ये। इससे क्या फायदे होते हैं ये मैं आपको अभी आगे बताता हूँ, लेकिन ये योग बहुत अच्छा योग होता है। अगर किसी कुंडली में ये योग बन जाए तो बहुत सारे दोषों को खत्म करके ये योग फल देता है। स्त्री कुंडली अगर है मान लिया, तब क्या होगा? तो इसके लिए रात्रि में जन्म होना जरूरी चाहिए। जरूरी है कि उसका जन्म रात्रि में हो, सूर्यास्त के बाद हो और सुबह के सूर्योदय से पहले हो। सम लगन हो, इवन लगन होना चाहिए, सम राशि में चंद्रमा होना चाहिए, सम राशि में सूर्य होना चाहिए। तो इन चारों बातों अगर होंगे तो आपका महाभाग्य योग कहलाएगा। कौन कौन सी चारों बातें? कि रात्रि में जन्म हो, सम लगन हो, सम राशि में चंद्रमा हो और सम राशि में सूर्य हो। तो ये सम हो जाएगा इनके लिए, और रात्रि का जन्म हो जाएगा स्त्री के लिए, पुरुष के लिए दिन का जन्म हो जाएगा, और सारी जितने भी लगन हैं, चंद्रमा हैं, सूर्य हैं, वो विषम राशि में होने चाहिए। तो ये महाभाग्य योग बनता है, और महाभाग्य योग जिसमें उत्पन्न होता है वह सबके नेत्रों को आनंद देने वाला होता है, बहुत ही उदार और बहुत ही फेमस बनता है, निर्मल चरित्र का होता है, भूमि का स्वामी, प्रॉपर्टी का स्वामी बनता है, प्रॉपर्टी उसके पास बहुत होती है, राजा के समान ऐश्वर्यशाली होता है, किंग के समान रहता है, बिल्कुल लिव लाइफ किंग साइज। तो जिन स्त्रियों की कुंडली में ये योग हो वह उत्तम चरित्र की होती हैं, बहुत सौभाग्यशालिनी होती हैं, धनवती होती हैं, पति पुत्र पौत्रों का सुख उन्हें विकराल चिरकाल रूप तक प्राप्त होता है और सदैव सौभाग्यवती रहती है। तो ये योग बहुत अच्छा योग है। तो आशा करता हूँ ये कुछ योग मैंने आपको बताए, ये आपको समझ में आए होंगे, और समझ में आए हों तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। ये ये योग वो हैं जो कुंडली में नॉर्मल मिल जाते हैं, जिनका हम लोगों को ध्यान कुंडली देखते वक्त रखना चाहिए। इसके अलावा हम लोग अपना बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं astrology का, जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो एडवांस astrology कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। नमस्कार, जय श्री कृष्ण।